हर बार जब भी हम सोचते हैं ना केक बनाना है तो इतनी सारे चीज़ें लेनी पड़ेगी, इतने सारे टूल्स यूज़ करने पड़ेंगे, सोच के ही हम शुरुआत में ही टाई टाई फिस हो जाती है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको ये सारे फैंसी फैंसी चीज़ें लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। ये घर की आपकी पतीलियाँ हैं, आपकी चीज़ें हैं ना जो घर में, उससे मैं आपको बताऊँगी कि आप कैसे अपने केक बना सकते हो। तो चलिए, मैं हूँ Asma from Asma's Baking and Cooking Classes और मैं यहाँ आपको बताऊँगी कि आपको अगर केक शुरू करना है, घर में सीखना है तो आप कैसे शुरू करोगे। तो चलिए हम देखते हैं आपको क्या-क्या बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और कैसे आप उन चीज़ों को अपने घर की चीज़ों से रिप्लेस करके आराम से घर पर अपना केक बना सकते हो। सबसे पहले हम जब केक बनाने की शुरुआत करते हैं ना तो हमको बनाना होता है केक का स्पॉन्ज, जिसे हम बेस भी कहते हैं, ठीक है। अब ये बनाने के लिए आपको एक लगेगा मिक्सिंग बोल। आप इस तरह का ले लीजिए या फिर इस तरह का भी आपको प्लास्टिक का मिलता है। और ये सब नहीं लेना है आपको तो आपके घर पर ना इस तरह की पतीली या ऐसे कोई डब्बा है ना, इसमें आप बनाइए, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जब आप वेट इंग्रेडिएंट लोगे यानी गीले इंग्रेडिएंट लोगे तो आप इसे इस तरह का विस्कर आता है आपके पास या फिर इस तरह का विस्कर आता है, आप ये ले सकते हो। इसकी ये तीस चालीस रुपए का होता है, ये सत्तर अस्सी रुपए का होता है, पर ये दोनों भी उतना ज़रूरी नहीं है, कोई बात नहीं। बेस्ट है कि आप इस तरह का स्पैचुला ले लो। आपने मिक्सिंग की और जब आप इसको निकालोगे ना कहीं पर तो ये बहुत अच्छी तरह से स्क्रेप करके निकालता है। तो ये आपका गुड इन्वेस्टमेंट है। सबसे पहले अगर आप देखोगे तो आपको ये काम आने वाली चीज़ है। तो आपको जब स्पॉन्ज बनाना है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आप बोल ले लो या कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको विस्कर लेना है। आपके लिए ये एक बहुत अच्छा है। और वो भी ज़रूरी नहीं है, अगर आप चाहें तो चम्मच से भी अपने घर के कर सकते हो, लेकिन जब आप उसको स्क्रेप करोगे ना तो बहुत सारी चीज़ें इसमें रह जाएगी। इसीलिए ये बहुत अच्छा इन्वेस्टमेंट है। ये आपको मार्केट में अस्सी नब्बे रुपये का भी मिल जाता है, थोड़ी अच्छी क्वालिटी लेंगे तो वन ट्वेंटी वन फिफ्टी तक मिल जाता है, ठीक है। दूसरे नंबर पे आता है, जब हम लोग कुछ भी करते हैं ना तो हमको इंग्रेडिएंट को छानना होता है, मैदा, शक्कर, जो भी चीज़ें हैं तो उसे हमें छानना होता है। जब हम प्रीमिक्स से बनाते हैं ना, हमारा केक प्रीमिक्स आता है, तब आपको वो छानना भी नहीं होता है, वो डायरेक्टली हम यूज़ करते हैं। लेकिन जब आप ऐसे बनाते हो तो आपको छानना होता है चीज़ों को, तो आप एक सीवर ले लीजिए, छन्नी। ज़रूरी नहीं है कि आपको इतनी बड़ी लेनी है, थोड़ी छोटी भी अगर आपके घर में है छन्नी उसी को यूज़ कर लीजिए। बस जो छोटी होती है ना उसको छानने में टाइम लगता है, ये फटाफट से हो जाता है क्योंकि इसकी बड़ी है थोड़ी सी। और ये आपको 80 से 90 रुपए में मिल जाएगी। ऑनलाइन भी ये सारी चीज़ें मिलती है, लेकिन आपको मैं सजेस्ट करूँगी अगर लोकल स्टोर में मिलती है तो 10-20 रुपया कम हो जाता है। ऑनलाइन ऑब्वियसली वो लोग इतनी सारी पब्लिसिटी कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, तो प्रॉब्लम होती है। लेकिन ये होता है कि ऑनलाइन पे आपको हर चीज़ मिल जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे आपने बना लिया। अब आपने अपना बेक करने के लिए रख दिया अवन में। अवन नहीं है आपके पास, कोई बात नहीं, वो भी यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ।
आप अपने गैस को अपना ओवन बना लोगे। कैसे करना है? इस तरह से आपके पास लोहे का तवा है। अब ये हो गया कि भाई हमको तो कढ़ाई में करना है, कढ़ाई होगी तो बेकिंग होगी, अगर गैस भी है तो। ऐसा ज़रूरी नहीं है, हर एक के घर में तवा होता ही है। आप इस तरह से तवा रखिए, तवे के ऊपर इस तरह कोई भी आपके पास जाली है या कोई रिंग है या जिसके ऊपर आप हंडे वगैरह रखते हैं ना, वो रिंग है, वो रख दीजिए। रखने के बाद आप क्या करेंगे, आपने मान लीजिए इसमें अपना केक बनाया है, आपको यहाँ इसको रखना है और उसके बाद आप इसको इस तरह से कवर कर दोगे किसी भी पतीली से। अच्छी तरह यहाँ से पैक हो जाना चाहिए ये। और फिर 10 मिनट के लिए, 5 मिनट के लिए इसको हाई फ्लेम पे रखना है गैस पे। और उसके बाद इसे 15 से 20 मिनट, आपका आधा किलो का जो केक होता है ना वो रेडी हो जाएगा 25 से 30 मिनट पे गैस पे। और इसको लाइव कैसे देखना है, परफेक्टली कैसे देखना है, तो आगे मैं वीडियो शेयर करते जाऊंगी। और वैसे भी मेरे चैनल पे अभी बहुत सारी वीडियो है जिसमें मैंने आपको बताया आप केक को, आ, केक को अपने गैस पर कैसे बेक करोगे। बहुत मुश्किल बिल्कुल नहीं है। तो उसके लिए एकदम क्या होता है कि हम सोचते हैं कि अरे मुझे ना केक पहले हम देखते हैं एक दो ट्राई करके, और अगर हम अच्छा बना पाते हैं देन वी विल इन्वेस्ट, हम इन्वेस्ट करेंगे और अच्छी चीज़ें लेके आएंगे और फिर हम क्या करेंगे, अपना केक बिजनेस स्टार्ट करेंगे। मुश्किल क्या हो जाती है कि हम शुरू शुरू में देख लेते हैं ओटीजी लेना है हमको, और फिर हमको, अम, ये लेना है, बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें लेनी है, हमको मिक्सिंग बॉल लेना है, हमको टिन्स लेने हैं। और ये जो टिन वगैरह हम जो शुरू में केक बनाते हैं ना, वो तो हम खुद ही खाते हैं या ऐसी फ्री में बांटते हैं, तो उसको इतना ज़्यादा चीज़ें लगा के मत लीजिए। वो लेने के बाद बाद में ऐसे लगता है अरे बाप रे ये तो बहुत महंगा हो रहा है, तो हमको बनाना ही नहीं है केक। नहीं, आपको वही मैं बता रही हूँ कि एकदम लो बजट में आप कैसे स्टार्ट कर सकते हो अपना केक बनाना। अब इसमें हम रखते हैं कोई भी, जैसे हमने जो केक बनाना है वो हमको यहाँ पे टिन लगेगा। तो टिन, सॉरी मैं पहले बता देना चाहिए था मुझे। तो जब हम यहाँ पे स्पॉन्ज बना लेंगे तो स्पॉन्ज बनाने के बाद हमको इस तरह से टिन मिलते हैं, ठीक है। अगर आप पाव किलो का केक बना रहे हो तो आपको पाँच इंच का टिन काफ़ी होता है। आप अगर आधा किलो का केक बना रहे हो तो छः इंच का, लेकिन आप आधा किलो का अगर हाइटेड केक बना रहे हो तो आप पाँच इंच में भी उसको बना सकते हो, बहुत अच्छी हाइट आती है। और अगर आप एक किलो का बना रहे हो तो सात इंच में भी बना सकते हो और आठ इंच में भी। फिर आप दो किलो का बना रहे हो तो नाइन इंच में बन जाता है। इस तरह से आपका केक बनता है, ठीक है। अब शुरू शुरू में आप सोच रहे हो कि मैं क्या करूं, मुझे ये लेना पड़ेगा, तो ज़रूरी नहीं है। आपके पास इस तरह का है ना कि आपका जो कुकर वगैरह का डब्बा होता है आप वो ले सकते हैं, या तो सिंपली स्टील से अच्छा आपका रिजल्ट आता है जर्मन में, तो आप इसमें केक बना सकते हो। मैं आगे आपको धीरे-धीरे हर चीज़ें बताऊंगी और मेरी एक के बाद एक वीडियो में मैं इस तरह से आपको बताऊंगी कि आप घर पे एकदम आसानी से कैसे बना सकते हो, ठीक है।
तो यहाँ पे आपको, यहाँ तक कि आपको कोई भी फैंसी चीज़ बाहर से जाकर ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। आपका स्पॉन्ज बन के रेडी हो गया, है ना? इसमें आपने स्पॉन्ज डाला, इस तरह से आपने इसको कवर किया और आपने इसको बेक कर लिया अपने घर के गैस पे। अब चलते हैं, ये आपका मान लीजिए कि आपका केक हो गया है बेक। अब इसको क्या करना है, जब आप बेक करने रखोगे ना, आपको यहाँ पे या तो फिर इसको ग्रीस करना होगा या फिर आपको Parchment Paper लगाना है। अब Parchment Paper लेना ज़रूरी नहीं है, यहाँ पे हम ग्रीस कर सकते हैं। यहाँ पे बटर लगाइए और मैदा लगा के इसे डस्ट करना है, वो भी मैंने अपने वीडियो में बताया है और इसके बाद मैं आगे आपको बताते हुए चलूँगी। नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट वीडियो, एक के बाद एक, day one, day two, day three रहेगा। फॉलो करते जाइए, देखते जाइए। डेफिनेटली आप खुद देखोगे कि बगैर किसी फैंसी इंग्रेडिएंट के आपने कैसे अपना केक बनाकर रेडी किया है। ओके, अब मान लीजिए आपका यहाँ पे स्पॉन्ज बन के रेडी हो गया। आपको कुछ लोग बोलेंगे अब कूलिंग रैक ले लीजिए जिस पर इस केक को ठंडा करना है। तो हम क्या करते हैं, इस तरह से थोड़ा सा लूज करते हैं और केक हम यहाँ निकाल लेते हैं। अब निकालने के बाद आपको क्या करना है, बहुत से बताएँगे कि आप इस तरह का रैक लीजिए और इसके ऊपर केक को रखिए, क्योंकि केक क्या होता है नीचे से मॉइस्चर पकड़ने लगता है। अगर आपने उसे इस तरह के सरफेस में, मान लीजिए ये है एकदम सपाट और इस पे आपने केक को निकाल दिया, तो नीचे जो है केक थोड़ा गीला होगा क्योंकि उसमें आपका सारा मॉइस्चर जाएगा। आपको क्या करना है, आपके पास अगर ये जाली है ना, आप इस पे भी केक को रख सकते हो। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप ये फैंसी जाली लो, कहीं केक शॉप में जाओ, ज़रूरी नहीं है। ये आपको किसी भी बर्तन वाले की दुकान पे इजीली मिल जाएगी। वो नहीं है तो इस तरह की ले लीजिए। ये तो आपकी कुकर की जाली है, इसे उल्टा रखिए और इसके ऊपर आप रख सकते हो अपना केक। अगर ये भी नहीं है आपके पास तो आप क्या करोगे, इस तरह से एक प्याली रखिए और अपने केक को ऐसे, मतलब ऐसे आपको दो प्याली के ऊपर थोड़ा सा ऐसे सेट करके अपना केक रख दीजिए। थोड़ी सी हाइट रख लीजिए, ये देखिए इस तरह। तो आपके केक को नीचे बेस मॉइस्चर भी नहीं पकड़ेगा और आप आराम से इसे रख पाओगे, आपका केक टूटेगा भी नहीं, आराम से आप रख पाओगे। अब यहाँ तक होने के बाद आपका स्पॉन्ज बन के रेडी हो गया। अब डिपेंड करता है कि आप चाहते कौन सा केक बनाना हो। अब यहाँ पे हमारे पास है एक गनाश केक। गनाश केक क्या होता है, जो हमारा चॉकलेट केक होता है, जिसमें हम व्हिपिंग क्रीम का यूज़ बिल्कुल नहीं करते हैं। अगर आप वो केक बनाना चाहते हो, उससे शुरुआत कर रहे हो, तो आपको विस्कर की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। ओके, तो ये है हमारा इलेक्ट्रिक विस्कर, इसकी आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। नॉर्मली आप अपना जो गनाश केक है उसके लिए यहीं पे सारी चीज़ें मिक्स करोगे और आपका केक बनेगा।
लेकिन अगर आप क्रीम केक बनाना चाहते हो, जो बर्थडे क्रीम केक होता है ना, उसके लिए ये विस्कर 101% आपके लिए ज़रूरी है। मतलब चाहिए ही चाहिए, बच्चा रोता है ना, मुझे चाहिए ही चाहिए, तो चाहिए ही चाहिए। आपको अगर कोई वीडियो में दिखाता है कि आप विदाउट इसके अपनी क्रीम इससे विस्क कर लीजिए, बलून से विस्कर से हो जाएगा, बिल्कुल नहीं, एकदम झूठ और एकदम गलत है, बिल्कुल नहीं हो सकता है। आपको कंपलसरी ये लेना होगा। ये कर करके आपका हाथ दुख जाएगा, लेकिन उतनी स्टिफ क्रीम विप नहीं होगी जितनी इससे होना चाहिए। होती है भी नहीं बोलूँगी मैं, आपके केक पे होना चाहिए। अगर आपके पास वैसा नहीं होगा तो फिर आप केक का आपका थोड़ी देर में आपका केक एकदम बहने लगेगा, मतलब सारी क्रीम बहने लगेगी अगर आपने इससे विस्क किया है। तो ये होना ज़रूरी है आप अगर क्रीम केक के लिए जा रहे हो। और शुरू में आप चाहते हो कि नहीं, मैं थोड़ा सा अपना पहले ऐसे ही कर लेता हूँ या कर लेती हूँ और बाद में करेंगे, हम पहले गनाश पे देख लेते हैं गनाश केक हमारा कैसे बनता है, फिर आगे हम काम करेंगे। बेस्ट है, आप ट्राई कर सकते हो। गनाश केक अमेजिंग लगता है, आउट ऑफ द वर्ल्ड. हमारे घर में सबसे ज़्यादा वही पसंद किया जाता है, ठीक है। अब अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो आपको लेना है कोई भी विस्कर ले लीजिए, क्रोमा का है, Phillips का है, Morphy Richards का है, बहुत अच्छे ब्रांड्स हैं। एक बार लीजिए, लेकिन कम से कम 300 टू 400 पावर का लीजिए। वॉट जो बोलते हैं ना, उतना होना चाहिए। क्या होता है कि हम लोग बहुत कम वॉट का लेते हैं और जब हम क्रीम विप करते हैं तो वो हीट होता है और हीट की वजह से हमारी क्रीम जो है मेल्ट होने लगती है और फ़ायदा नहीं है। फिर आप अगर छोटा सा लेते हो तो आपको उसमें एकदम हाफ कप से भी कम की क्रीम को बीट करना पड़ेगा और वो बहुत ही फिर आपका केक बनाने में बहुत टाइम लगेगा। तो अगर आप ले रहे हो, आपको साढ़े तीन सौ से चार सौ तक का कम से कम वॉट होना चाहिए। ये मेरा Phillips का है और ये मेरे पास छः साल से है और इसको मैंने लिया था समवेयर टू थाउजेंड में, अब तो और कम हो गया है ये पैसा इसका, लेकिन ये मेरे पास बहुत अच्छे से चल रहा है और इसका वॉट है four hundred and fifty, four fifty के वॉट का है ये, ठीक है। तो ये आपको लगेगा अगर आप गनाश केक बना रहे हो। अगर आप ganache cake, sorry ganache cake बना रहे हो तो ये आपको नहीं लगेगा। व्हिप क्रीम केक बना रहे हो तो ये कंपलसरी आपको चाहिए। अब केक बनाने के लिए हमको लगता है टर्न टेबल, ओके। सो मैं दिखा दूं आपको टर्न टेबल कैसे होता है। ये होता है, आप इसके ऊपर इस तरह से केक को रखते हो और फिर इस तरह से घुमा घुमा के आपका केक बनता है, ओके। जब हमारा केक हम बना लेते हैं तो हम उसको तीन पीस में कट करते हैं। जिनको नहीं समझ में आता है शुरू शुरू में, वो हाफ के जी का भी केक दो पीस में कट कर सकते हैं, दो लेयर में, ओके। अब कट करने के लिए नॉर्मली आप अपनी छुरी से कट कीजिए, लेकिन क्या होता है जब आप अपने घर की छुरी यूज़ करोगे, इसके बहुत सारे क्रम्स निकलते हैं, आपके ठीक से कटेगा नहीं और टुकड़े होंगे। जब आपको कोई बताएगा कि आप धागे से भी कट कर सकते हो, ऑफकोर्स आप कर सकते हो धागे से भी, मैं आगे आपको वो भी बताऊंगी।
लेकिन क्या होता है, अगर आप आगे काम करना चाहते हो अच्छे से, तो अच्छे से करने के लिए आपको लेना है इस तरह से सैनिटेड नाइफ। ओके, ये जो नाइफ है ये आपको बहुत इजीली मिल जाती है और इसको जो लेना है आपको, ये ब्रांड है रेने, आर ई एन ए, तो ये रेना का ब्रांड है, सॉरी रेने नहीं है, रेना है। और ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी होती है। दूसरी मैंने लेकर देखी है, क्वालिटी अच्छी नहीं होती, जब आप कट करते हो ना तो वो अच्छे से नहीं कट होता है। इसकी एकदम फाइन और बहुत अच्छी क्वालिटी है, तो अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो इसमें लीजिए, ठीक है। टर्न टेबल आपका जो है ना, ये जो है ये सब आपको आ, कोई अस्सी रुपये में, कोई एक सौ बीस, एक सौ तीस में आपको ये टिन्स आ जाते हैं। अगर टिन नहीं है आप पतीली में बेक कीजिए। अब मैंने आपको बताया ये टर्न टेबल, टर्न टेबल बहुत ही ज़रूरी होता है। आप एक हाथ से इसको आइसिंग करते हो और एक हाथ से ऐसे ऐसे घुमा के काम करते हो, ठीक है। अब ये आपको मार्केट में मिल जाता है। अगर आप प्लास्टिक का लोगे ना, बिल्कुल मत लीजिए। अगर नहीं है ना आपके पास, आप सोच रहे हो कि थोड़े दिन बाद में इन्वेस्ट करती हूँ, तो कोई बात नहीं, तब तक के लिए क्या करना है वो मैं आपको बता दूंगी। लेकिन अगर आप लेना चाहते हो तो इस तरह फाइबर का लीजिए। आपने एक बार लिया, ये सालों साल चलेगा। ये भी मेरे पास कम से कम छः से आठ साल हो गया इसको, ये मेरे पास है। ओके, तो ये देखिए इस तरह से ये आता है। अब आप अगर ये नहीं है आपके पास, मान लीजिए आप पहला केक बना रहे हो और आपके पास ये नहीं है, आप क्या करोगे? इस तरह से आपके घर में एक पतीली होगी ना, वो रखिए। इसके ऊपर आपका ये एक प्लेट, ये है ना, ताट बोलते हैं इसे, ये है मेरे पास, ठीक है, ये। और इस पे आ गया आपका इस तरह से केक, ठीक है। अब आप आइसिंग करोगे और इस तरह इसको घुमाते जाओगे, ठीक है। ये उतना परफेक्टली काम नहीं करेगा जिस तरह से आपका टर्न टेबल करता है। हम जब करते हैं ना बहुत स्पीड से ऐसे ऐसे घुमाते हैं टर्न टेबल को और काम करते हैं। क्यों? क्योंकि हम लोग ने बहुत साल से ये काम कर रहे हैं और हमारे पास उतनी फटाफट काम करने की एबिलिटी है। लेकिन जब आप शुरू करोगे ना, मैं आपको डिस्करेज नहीं कर रही हूँ, but it will go very slow. आप जब शुरू करोगे ना, आप डर डर के ऐसे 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 काम करोगे। तो ये काम करने के लिए ये चीज़ आपके काम आ जाएगी। आपको इसको देखिए इस तरह से आपका सेटअप रहेगा। हुँ? तो आपको ज़रूरी नहीं है कि आप फ़ौरन से ले लो। आप घाई में कि अरे कम में मिल रहा है मैं प्लास्टिक वाला ले लेती हूँ, मत कीजिए। उसके बजाय इस पे बनाइए। जितना ये स्लो चल रहा है ना, आपका प्लास्टिक वाला ऐसे ही चलेगा और चार छः दिन में ख़राब भी हो जाएगा और वो ऐसे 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 हिलते रहता है, इतना ज़्यादा वो वज़न नहीं ले पाता है, ठीक है। तो अब आपने क्या किया, आइसिंग की। अब आइसिंग के लिए आपको क्या लगेगा, चलिए इसे भी आप समझ गए हो तो मैं हटा लेती हूँ। अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे हमको लगती है पैलेट नाइफ्स, ठीक है। तो ये देखिए ये एक छोटी है। जब आप छोटे केक्स बनाते हो, मान लीजिए आपने ये केक बनाया, ये केक आपका इसमें आराम से उठ जाएगा, ठीक है।
थोड़ा सा मैं कैमरा एडजस्ट कर लेती हूँ। ओके। तो जब आप छोटे केक बनाते हो ना तो आपकी ये छोटी पैलेट नाइफ काम आ जाती है। आराम से आप ऐसे उठाते हो, आप अपने केक को ये उठाते हो और अपने केक को इस तरह से लेके हटा लेते हो, ठीक है? तो जब आधा किलो का केक आप बना रहे हो तो ये आपके लिए काफ़ी है। लेकिन जब आप एक किलो का बनाओगे तो थोड़ी सी बड़ी, आठ नंबर की जो आती है ना, वो आप ले सकते हो। आठ नंबर की आपके आधा से एक किलो, आधा किलो तो इसमें उठ ही जाएगा, लेकिन एक किलो। लेकिन मैं जब स्टूडेंट एकदम नहीं होते हैं ना तो मैं प्रेफर करती हूँ कि आप इस तरह का ले लीजिए, ये आपके लिए बेटर है छोटा वाला। इससे बहुत अच्छी तरह से मेरे सारे स्टूडेंट बहुत खड़े खुश हो जाते हैं कि हमें ये वाला चाहिए, क्योंकि ये ईजी टू हैंडल होता है। ये थोड़ा बड़ा होता है ना, देख के ही डर जाते हैं। ओके इसके बाद आपको इस तरह से भी मिल जाते हैं छोटे वाले। ठीक है? जब आप अपना गनाश केक बना रहे हो ना छोटा वाला तो उसके लिए ये काफ़ी होता है। जो मैंने आपको बताया ना विदाउट व्हिपिंग क्रीम तो ये छोटा जब आप केक बनाते हो, और इसको बोलते हैं पैलेट, छोटा वाला है ये ये भी पैलेट ही होता है, बड़ा है लेकिन ये, और ये जो होता है इसे बोलते हैं ऑफसेट पैलेट। ये ऑफसेट होता है और ये ज़्यादातर चॉकलेट बनाने के काम आता है। जब हम लोग चॉकलेट स्प्रेड करना चाहते हैं ना, तब हमारे ये काम आता है। और ये जो होता है, कुछ ऐसे आपने केक मान लीजिए आपका थोड़ा अनबैलेंस हो गया, आप ऐसे इसको यूज़ कर सकते हो। ये बहुत ज़्यादा यूज़ में नहीं आता है, बट ये आपके चॉकलेट के लिए और ये आपके छोटे केक के लिए अच्छे से काम में आ जाता है अगर आप छोटा केक बना रहे हो, ठीक है। अब केक को फिनिश करने के लिए शुरू शुरू में हम बोलते हैं कि पैलेट बहुत ज़्यादा ट्रिकी हो जाता है आपके लिए, तो आप क्या कर सकते हो, इस तरह का स्क्रेपर यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अब ये स्क्रेपर ऐसे रख के हम केक बनाते हैं, ये देखिए इस तरह से आपको बनाना है, तो आपका साइड से पूरा केक बहुत अच्छे से फिनिश होगा। इसी तरह आपको ऐसे छोटे स्क्रेपर भी मिलते हैं जो ये देखिए इस तरह के होते हैं। ओके, इसमें आपको ये ऐसे छोटा वाला मिल जाता है और ये आपको अगर साइड में कोम का इफेक्ट देना होता है ना तो ये काम आ जाता है। तो ये जो होता है ये नूर का है और ये बहुत ही बहुत ही एफिशिएंट है, मतलब आपको ये बहुत अच्छे से काम आएगा अगर आपने नूर का ले लिया है तो काफ़ी दिनों तक आप इससे काम कर सकते हो और ये बहुत ही इसकी लॉन्ग लास्टिंग और बहुत अच्छी फ्लेक्सिबिलिटी और सब कुछ बहुत अच्छा है। इसके बाद आपको इस तरह का भी मिल जाता है, ये इतना ज़्यादा लोकली मार्केट में आपको मिल जाएगा। ये थोड़ा सा ये होता है कि हार्ड होता है, बट इससे भी आप बहुत अच्छे से काम कर सकते हो। अगर आपके पास ये भी नहीं है और आपको ठीक करना है केक को, फिनिशिंग देनी है, तो आप आपका एटीएम कार्ड होता है ना, उससे भी दे सकते हो। ओके, तो टिल नाउ मैंने आपको बताया है सबसे जो एसेंशियल चीज़ यहाँ तक अगर आपको लगने वाली है, और अगर आप क्रीम केक बना रहे हो तो आपको विस्कर लेना है, अदरवाइज यहाँ तक अगर आप गनाश केक बना रहे हो आपको कोई भी चीज़ लाने की ज़रूरत नहीं है।
ठीक है? इसके बाद आपको देखिए बहुत सारी चीज़ें मिलने लग जाती है, फिर इस तरह से भी मिलता है जिससे आप इसको मोल्डिंग करोगे, केक को अलग अलग शेप दोगे, इस तरह से आपको मिलता है। इससे हम केक को कार्विंग करते हैं, केक की कार्विंग करते हैं और बहुत ब्यूटीफुल दिखता है केक। इसके बाद हमको बड़े बड़े स्क्रेपर्स भी मिलते हैं। देखिए अस्सी रुपये का इतना बड़ा स्क्रेपर है, देख रहे हैं आप, मेरा जो ताट है ना उतना बड़ा स्क्रेपर है। तो इसके बाद हमको लगता है अगर हमको डेकोरेशन करना है तो हमको लगती है सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है वो है हमारी Piping Bags. ओके, आपको Piping Bags लगेगा। वैसे आप और भी जुगाड़ कर सकते हो, जो आपका Parchment Paper है उससे बना के कर सकते हो, लेकिन जब आप प्रेशर दोगे ना तो वो खुल जाता है। तो ये मस्ट है अगर आप डेकोरेशन करना चाहते हो तो। नोज़ल आपको अनलिमिटेड मिलते हैं, अनलिमिटेड डिज़ाइन होती है, यहाँ पे रखना है आपको, काम करना है तो हम धीरे धीरे वो सब कुछ देखेंगे। नोज़ल आपको 25 से 30 रुपए में, नोज़ल आपको 25 से 30 रुपए में, 40 रुपए में भी मिल जाता है और बस इसी में आपका केक फिनिश होता है। अब कौन सी चीज़ें लगती है, जैसे हम केक बनाएंगे तो हमको क्या लगेगा, प्रीमिक्स लगेगा, मैदा लगेगा, शुगर लगेगा, तो वो इसके बाद मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी और फिर हम एकदम बेसिक से केक शुरू कर देंगे, या फिर अगली बार से ही हम केक शुरू करेंगे और इंग्रेडिएंट्स डालते हुए मैं आपको बताऊंगी कि आपको एक बेसिक केक बनाने के लिए क्या-क्या चाहिए। तो ये वीडियो ज़रूर देखिए और समझने की कोशिश कीजिए कि आपको बहुत सारी फैंसी चीज़ें नहीं चाहिए, आप बहुत बेसिक से बना सकते हो और मैं यहाँ आपको वो करके बताऊंगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और बिल्कुल कमर कस लीजिए क्योंकि आप ज़रूर केक बना पाओगे।